Hello everyone, welcome to V Science Academy. So today we are going to learn a very simple trick to draw the possible isomers of butane, pentane and hexane. Okay, so सबसे पहला कंपाउंड लेंगे हम Butane. ओके, सो यहाँ पर हम देखेंगे Butane में कितने नंबर ऑफ isomers पॉसिबल होंगे। ओके, सो Butane का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? C four H ten. Okay, so सबसे पहला isomers ड्रॉ करते हैं Butane का। तो यहाँ पर देखिए Butane में नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं? फोर। ठीक है, तो हम फोर कार्बन को स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ कर लेंगे। Okay, one two three four. Okay, और साथ ही साथ कार्बन की वैलेंसी को भी कंप्लीट कर लेंगे। ओके, इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा? तो यहाँ पर देखिए जो कार्बन एटम की चेन है वो कैसी है? स्ट्रेट है, इसलिए हम यहाँ पर सबसे पहले लगाएंगे N, that is normal. Okay, और कितने कार्बन है स्ट्रेट चेन में? फोर, तो Alkane क्या रहेगा? Butane. ओके, सो इस कंपाउंड का नेम रहेगा N butane, that is normal butane. Okay, then second isomers draw करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेकेंड isomers में हम क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन में सिर्फ और सिर्फ थ्री कार्बन को ही ड्रॉ करेंगे। ओके, और फोर्थ वाले कार्बन को हम इस सेकेंड कार्बन पर अटैच कर देंगे। ओके, सो ड्रॉ करते हैं second isomers, one two three. Okay, straight line में सिर्फ थ्री कार्बन को ड्रॉ किया हमने। इस फोर्थ वाले कार्बन को कहाँ पर अटैच करेंगे? सेकेंड कार्बन पर। ये है सेकेंड कार्बन, तो इस सेकेंड कार्बन पर इस तरीके से हम फोर्थ वाले कार्बन को अटैच कर लेंगे। ठीक है, जरूरी नहीं है कि आप इस कार्बन को ऊपर के साइड अटैच करो, नीचे के साइड भी कर सकते हो। ओके, देन कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट कर लेंगे। ओके, इस कंपाउंड का नेम क्या है? यहाँ पर देखिए सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent, that is methyl group. Okay, तो यहाँ पर सबसे पहले पोजीशन मेंशन करेंगे two. Okay, then substituent present है मिथाइल ग्रुप, तो यहाँ पर हम लिखेंगे मिथाइल। ओके, मेन चेन में कितने कार्बन है? थ्री, तो Alkane क्या रहेगा? प्रोपेन। सो कंपाउंड का नेम क्या हुआ? Two methyl propane. Okay, so यहाँ पर Butane में सिर्फ और सिर्फ दो ही isomers पॉसिबल होते हैं। ओके, isomers क्या होता है? Two or more compound having same molecular formula but different structure. Okay, so butane में देखिए दोनों कंपाउंड के मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, that is C four H ten, but structure कैसा है? डिफरेंट है। ओके, सो Butane में कितने isomers पॉसिबल होते हैं? Two isomers. Now see the next compound, that is pentane. Okay, pentane का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है? C five H twelve. Okay, तो यहाँ पर पहला isomers कैसे ड्रॉ करेंगे Pentane का? तो यहाँ पर देखिए Pentane में नंबर ऑफ कार्बन होते हैं फाइव। ओके, तो यहाँ पर हम फाइव कार्बन को स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ कर लेंगे, one two three four five. Okay, and साथ ही साथ कार्बन की वैलेंसी को भी कंप्लीट कर लेंगे।
ओके, इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा? एन Pentane. ये था पहला isomers. Then second isomers कैसे ड्रॉ करेंगे? तो यहाँ पर देखिए अब हम स्ट्रेट लाइन में सिर्फ और सिर्फ 4 कार्बन को ड्रॉ करेंगे। ओके, और इस फिफ्थ वाले कार्बन को सेकेंड कार्बन पर अटैच कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए 1 2 3 4। ओके, 4 कार्बन को हमने स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ किया, फिफ्थ कार्बन को कहाँ पर अटैच कर देंगे? इस सेकेंड कार्बन पर। ठीक है, एंड साथ ही साथ सारे कार्बन की वैलेंसी को भी कंप्लीट कर लेंगे। इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा? तो यहाँ पर देखिए सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent that is methyl group, तो यहाँ पर आ जाएगा 2 मिथाइल। ओके, मेन चेन में कितने कार्बन है? 4, तो Alkane क्या रहेगा? Butane. Okay, then third isomers कैसे ड्रॉ करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन में सिर्फ और सिर्फ 3 कार्बन को ही ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए 1 2 3। ओके, बचे 2 कार्बन, उन दोनों कार्बन को हम इस सेम कार्बन पर अटैच कर देंगे, that is second carbon पर। ओके, एक ऊपर के साइड में और एक नीचे के साइड में। ओके, एंड साथ ही साथ कार्बन की वैलेंसी को भी कंप्लीट कर लेंगे। ओके, इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा? तो यहाँ पर सेकेंड कार्बन पर 2 टाइम्स मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, तो यहाँ पर आ जाएगा 2,2 डाई मिथाइल। मेन चेन में कितने कार्बन है? 3, तो Alkane क्या रहेगा? प्रोपेन। ओके, तो यहाँ पर Pentane में कितने isomers पॉसिबल होते हैं? 3 isomers. Okay, now see the next compound that is hexane. Okay, hexane का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है? C six H fourteen. Okay, तो यहाँ पर Hexane में टोटल 5 isomers पॉसिबल होते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला isomers कैसे ड्रॉ करेंगे, तो हमें पता है Hexane में नंबर ऑफ कार्बन होते हैं 6। ओके, तो यहाँ पर देखिए 6 कार्बन को हम स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ कर लेंगे। ओके, एंड साथ ही साथ सारे कार्बन की वैलेंसी को भी कंप्लीट कर लेंगे। ओके, इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा? एन Hexane. ये है पहला isomers. Then second isomers कैसे ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन में सिर्फ और सिर्फ 5 कार्बन को ड्रॉ करेंगे। ओके, और 6 वाले कार्बन को इस सेकेंड कार्बन पर अटैच कर देंगे इस तरीके से। ओके, एंड साथ ही साथ सारे कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट कर लेंगे। इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा, तो यहाँ पर देखिए सेकंड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent that is methyl group, तो यहाँ पर आ जाएगा 2 methyl. Okay, and main chain में कितने कार्बन है? 5, तो Alkane क्या रहेगा? Pentane. Okay, now see the next isomers. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हम स्ट्रेट लाइन में सिर्फ और सिर्फ 5 कार्बन को ही ड्रॉ करेंगे। अब हम 6 कार्बन को कहाँ पर अटैच कर देंगे? थर्ड कार्बन पर, इस तरीके से।
ओके, एंड कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट कर लेंगे। इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा, 3 methyl pentane. Okay, now see the next isomers. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन में 4 कार्बन को ड्रॉ करेंगे। ओके, बचे 2 कार्बन, उन दोनों कार्बन को हम इस सेम कार्बन पर अटैच कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने सेकेंड कार्बन पर दोनों कार्बन को अटैच कर दिया है। ठीक है, एंड सारे कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट कर लेंगे। इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा, तो यहाँ पर देखिए सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है 2 टाइम्स मिथाइल ग्रुप। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा two comma two di methyl. Main chain में 4 कार्बन है तो Alkane क्या रहेगा, butane. Okay, now see the next isomers. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हम स्ट्रेट लाइन में 4 कार्बन को ड्रॉ करेंगे। ओके, बचे 2 कार्बन, अब हम उन दोनों कार्बन को डिफरेंट कार्बन पर अटैच कर देंगे इस तरीके से। ओके, एंड साथ ही साथ सारे कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट कर लेंगे। इस कंपाउंड का नेम क्या रहेगा, तो यहाँ पर देखिए सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है substituent that is methyl group, third carbon पर भी मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा two comma three di methyl, main chain में 4 कार्बन है तो Alkane क्या रहेगा, Butane. ओके, तो Hexane में यहाँ पर टोटल कितने isomers पॉसिबल होते हैं, 5 isomers. ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे कंपाउंड के मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, that is C six H fourteen, but structure कैसा है, डिफरेंट है।